नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे प्रोसेस एंड इंस्ट्रूमेंटेशन डायग्राम को कैसे पढ़ते हैं। ठीक है, आपको पता है किसी भी केमिकल इंडस्ट्री में प्रोसेस एंड इंस्ट्रूमेंटेशन डायग्राम जो होता है ना, one of the most important document होता है ये जो प्रोसेस एंड इंस्ट्रूमेंटेशन डायग्राम होता है, और इसको रीड करने आना चाहिए अगर आप किसी भी केमिकल इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं। ठीक है, तो इसलिए इस वीडियो में आ, हम डिटेल में समझेंगे P&ID को कैसे पढ़ते हैं। और P&ID को समझने के लिए उसको आ, पहले हम लोग P&ID के symbols को जानेंगे। P&ID का जो symbols है वो याद रहना बहुत ज़रूरी है, तभी आप P&ID को पढ़ सकते हैं। बेसिकली P&ID जो होता है वो पूरे जो प्लांट के सारे जो इक्विपमेंट्स हैं, लाइंस है, वाल्स है, सब कुछ को दिखाता है symbols के टर्म में। तो symbols आपको जानना ज़रूरी है। P&ID का जो symbols है वो गेट के सिलेबस में भी आ, काउंट इंक्लूड किया गया है अभी रिसेंटली, तो इसलिए P&ID के symbols को पहले डिटेल में समझेंगे। ठीक है, अभी P&ID का symbols के आने के पहले हम लोग समझ लेते हैं कि P&ID को कहाँ कहाँ यूज़ में आता है। हम लोग जब प्रोसेस इंडस्ट्री में काम करते हैं तो सबसे ज़्यादा हम लोग P&ID का यूज़ कब कब करते हैं। तो देखिए, P&ID का यूज़ हम लोग लाइन ट्रेसिंग के लिए करते हैं। जैसे हम लोग को कोई भी लाइन को ट्रेस करना रहता है तो पहले डायरेक्टली फील्ड में जाकर एक लाइन को पकड़ के पूरा लाइन को ढूंढते रहने से अच्छा है कि पहले हम लोग एक रफ आइडिया ले लेते हैं कि वो लाइन कौन सी लाइन किधर से किधर जा रही है। जैसे मान लीजिए हमें जानना है कि एलसीएन जो है वो कॉलम्स के टॉप रिफ्लक्स ड्रम से निकल करके लाइट क्रैक नेफ्था वो कहाँ कहाँ जा रहा है, अगर हमको ये जानना है तो पहले मैं क्या करूँगा कि P&ID में उसको सर्च करूँगा और ये देख लूँगा कि कहाँ कहाँ जा रहा है, और उसका वो P&ID में एग्जैक्टली सब कुछ दिया रहता है कि जिस उस लाइन से कौन सी और लाइन कनेक्ट हो रही है, वो लाइन कहाँ डिवाइड हो रहा है, उस लाइन में कौन से कंट्रोल वाल्व हैं, कौन से किस टाइप के वाल्व हैं, गेट वाल्व है, एनआरवी है कि नहीं, नॉन रिटर्न वाल्व है कि नहीं, everything will be given. Drain drain अगर लाइन है उसमें ड्रेन वाल्व है कि नहीं, वेंट वाल्व है कि नहीं, एवरीथिंग will be included. तो पहला तो ये कि हम लोग इसको लाइन ट्रेसिंग में यूज करते हैं। इसके अलावा इंस्ट्रूमेंट टैग इन्फॉर्मेशन के लिए भी कि जैसे अगर मान लीजिए आपको पूछा जाए कि आपका एफसीसी यूनिट में एलसीएन कितना बन रहा है आपसे, तो अगर आप डीसीएस पे हैं तो आप तुरंत देख करके उसका एलसीएन का फ्लो बता सकते हैं। बट अगर आप डीसीएस पे नहीं हैं, आप दूसरी जगह पे हैं, तो हर एक Refinery में एक यूनिफॉर्मेंस करके एक सॉफ्टवेयर होता है जहाँ से आप किसी भी यूनिट का flow, pressure, temperature, whatever parameter जो है आप बता सकते हैं, बशर्ते उसका टैग पता हो। हर एक इंस्ट्रूमेंट का एक इंडिविजुअल टैग होता है। अब वो टैग अगर आपको जानना है तो वो सारे टैग P&ID में दिए रहते हैं, ठीक है। तो अगर मुझे एल सी एन का फ्लो जानना है तो मैं क्या करूँगा कि पहले P&ID के उस पेज में जाऊँगा जहाँ पे एल सी एन की लाइन है और उसमें देखूँगा वहाँ पे फ्लो मीटर जो है उसका टैग क्या है। जैसे वो टैग पता चल जाएगा उस टैग से मैं यूनिफॉर्मेंस में फेच कर लूँगा। तो इंस्ट्रूमेंट टैग इन्फॉर्मेशन के लिए भी। इसके अलावा टाइप ऑफ इंस्ट्रूमेंट भी पता चलता है कि अगर फ्लो मीटर है तो किस टाइप का फ्लो मीटर है, ओरिफिस फ्लो मीटर है कि रोटामीटर है कि वेंचुरी फ्लो मीटर है कि एनुबार है, डिफरेंट टाइप ऑफ। अगर कंट्रोल वाल्व है तो किस टाइप का है, फेल क्लोज है कि फेल ओपन है, ठीक है। तो ये सब के बारे में भी हम लोग पूरा जानकारी जो है P&ID से मिल जाता है। मैं बोलूँ कि P&ID जो है ना पूरा फील्ड का पिक्चर है, फील्ड का पिक्चर है। आप जो नॉर्मल हम लोग फ़ोटो लेते हैं वैसा नहीं, सिंबल्स के टर्म है। अगर आपको सिंबल्स देखने आता है तो ये जो नॉर्मल आप फोटोग्राफ्स लेंगे उसमें भी आप लाइन को सही से ट्रेस नहीं कर पाएंगे, देख नहीं पाएंगे। आप एक लाइन आगे कहाँ गई तो एक पिक्चर से दूसरे पिक्चर में देखना बहुत मुश्किल है। बट अगर P&ID है तो आपके आंखों के सामने वो पूरा का पूरा पिक्चर आ जाएगा, अगर उसके सारे सिंबल्स को सही से समझ पा रहे हैं, P&ID read कर पा रहे हैं तो ठीक है। इसके अलावा जो इंस्ट्रूमेंट होता है उसके P&ID में ये भी बताया रहता है, उसमें इस तरह सिंबल बनाया रहता है कि वो इंस्ट्रूमेंट फील्ड में ही है या उसका इंडिकेशन डीसीएस पे भी यानी कंट्रोल रूम में भी है, तो उसके लिए भी अलग सिंबल है। जैसे मैं आपको जस्ट बताने के लिए बोलूँ कि अगर सिर्फ कोई सिंबल्स, कोई टैग, जैसे टेम्परेचर टैग है से T I three five zero five अगर कोई टैग है इस तरह से T I three five zero five ऐसे लिखा हुआ है, तो इसका मतलब यह है कि ये जो टेम्परेचर टैग है ये फील्ड में ही है। आपको टेम्परेचर देखना है तो फील्ड में जाना पड़ेगा। लेकिन अगर इसी टैग के चारों तरफ एक स्क्वायर बॉक्स बनाया हुआ है P&ID में, तो इसका मतलब ये जो टैग है ये आपका पैनल पे अवेलेबल है, यानी आप पैनल पे इस टेम्परेचर को देख सकते हैं। तो इस तरह से जो इन्फॉर्मेशन है ये चीज़ आपको P&ID से देख के पता चल जाएगा। इसके अलावा P&ID से ये भी पता चलता है कि लाइन जो है आपका इंसुलेटेड है कि नहीं। अगर लाइन में insulation है तो किस टाइप का insulation है, हॉट insulation है कि कोल्ड insulation है, कि उसमें ट्रेसिंग लाइन भी दिया हुआ है कि नहीं, ये सब भी डिटेल में पता चल जाएगा। इसके अलावा P&ID से आपको वाल्व का टाइप, वाल्व का साइज, Pipe का साइज, रेटिंग, किस टाइप का material है, सीएस का material है कि स्टेनलेस स्टील का material है कि एलॉय स्टील का material है, ये सब भी चीज़ें आपको पता चल जाएगा। यूटिलिटी के बारे में पता चल जाएगा, स्टील तो। और इसके अलावा आपका डिज़ाइन इन्फॉर्मेशन भी पूरा मिलता है कि मतलब अगर लाइंस का जो डिस्टेंस है आ, वो उसमें स्लोप है कि नहीं, अगर स्लोप है और कोई कंट्रोल वाल का डिस्टेंस किसी कॉलम से मिनिमम डिस्टेंस पे होगा तो लिखा रहता है मिनिमम डिस्टेंस या मैक्सिमम डिस्टेंस, तो बहुत सारा इन्फॉर्मेशन मिल जाता है। ये भी पता चल जाता है कि सेफ्टी वाल्व कहाँ पे है, वो कितने प्रेशर पे पॉपअप हो, होगा। तो अगर आप P&ID देखना सीख जाएंगे तो बहुत सारा इन्फॉर्मेशन आपको प्लांट के बारे में मिल जाएगा। तो हम लोग पहले P&ID के Symbols से स्टार्ट करते हैं। तो देखिए P&ID में बहुत तरह का इन्फॉर्मेशन होता है। ये देखिए इसका फुल फॉर्म होता है प्रोसेस एंड इंस्ट्रूमेंटेशन डायग्राम, तो और piping and instrumentation diagram. तो इसमें पाइप्स के बारे में भी पूरा डिटेलिंग रहता है। इसीलिए इंस्पेक्शन डिपार्टमेंट के लोग होते हैं ना, उनके लिए भी ये बहुत काम की चीज़ होती है, क्योंकि उसमें पता रहता है कि Pipe किस material का बना है, क्या साइज है, ये सभी डिटेल रहता है। और इंस्ट्रूमेंट के लोग के लिए भी इम्पोर्टेंट होता है, क्योंकि सारे इंस्ट्रूमेंटेशन के, सेंसर्स के, एक्चुएटर्स के, ट्रांसड्यूसर, ट्रांसमीटर्स के डिटेल रहते हैं। इसके अलावा केमिकल इंजीनियरिंग के, केमिकल इंजीनियर्स के लिए तो इम्पोर्टेंट होता ही है, क्योंकि पूरा प्लांट का जो लाइन्स है, कौन सा प्रोसेस फ्लूइड, कौन सा यूटिलिटी फ्लूइड कहाँ से आ रहा है, कहाँ जा रहा है, एवरीथिंग इन्फॉर्मेशन रहता है। तो अभी हम लोग स्टार्ट करते हैं सबसे पहले पाइपिंग से रिलेटेड जो लाइंस जो होते हैं उसके बारे में क्या-क्या इन्फॉर्मेशन रहता है, लाइन को कैसे आइडेंटिफाई करते हैं। तो कोई भी लाइन होता है ना, जैसे ये लाइन है, उसको आ, कोई भी पाइपलाइन है प्लांट के अंदर, उसको स्ट्रेट लाइन से दिखाया जाता है और स्ट्रेट लाइन के ऊपर उस पाइपलाइन की डिटेल लिखी रहती है। जैसे ये पाइपलाइन है तो इसके ऊपर ये डिटेल लिखा हुआ है, तो क्या-क्या इन्फॉर्मेशन है यहाँ पे अगर आप देखिए तो पहले तो सबसे पहले तो उसका साइज़ लिखा रहता है कि ये तीन इंच की लाइन है, ठीक है। तो ये लाइन साइज़ रहता है इसमें। इसके अलावा जो ये लेटर है ना, ये पी, ये बताता है कि ये प्रोसेस फ्लूइड है, ठीक है। यूटिलिटी होता है तो उसका लेटर अलग होता है, जैसे बॉयलर फीड वाटर है तो वहाँ पे लिखा रहेगा डब्ल्यू बी, ठीक है। तो ये पूरा डिटेल मैं दिखाऊंगा कि कौन सा लाइन, कौन सा लेटर रहेगा तो उसका मतलब किस टाइप का लाइन है। जैसे एस एम लिख दिया है तो मीडियम प्रेशर स्टीम का लाइन है। तो इस लाइन पाइपलाइन से का जो इंडिकेशन है उससे आपको पता चल जाएगा कि ये किस चीज़ की लाइन है। तो प्रोसेस फ्लूइड है तो पी लिख दिया। इसके अलावा यूनिट नंबर, अब देखिए जो Refinery में बहुत सारे यूनिट होते हैं, हर एक यूनिट का एक नंबर होता है। जैसे अगर 18 लिख दिया है तो इसका मतलब यूनिट नंबर 18 के बारे, पाइपलाइन के बारे में बात हो रहा है, ठीक है। इसके अलावा ये लाइन नंबर है। अब हर एक लाइन का process P N I D diagram में हर एक लाइन का एक नंबर होता है। अब वो नंबर इस तरह से दिया रहता है ना, जैसे ये 1101 लिखा है, इसका मतलब ये P&ID के पेज नंबर वन में ये लाइन लाइन है, वहाँ से ये स्टार्ट हो रहा है। जैसे ये ये जो लास्ट का जो दो डिजिट है ना, ये बताता है कि किस पेज नंबर से स्टार्ट हुआ है, ठीक है। तो ये पाइपलाइन जो है ये पेज नंबर वन से स्टार्ट हुआ है और ये आगे का इलेवन है वो तो प्रोजेक्ट का कोई आईडी है। इसके बाद जो ये ये जो ये जो सिंबल है ये बताता है पाइपलाइन के material के बारे में, किस material से बना है, क्या उसका रेटिंग है। तो जैसे ये ए वन ए है, इसका मतलब जो है, इसका मतलब ये सी एस का material है और 150 रेटिंग है। अब इसका भी डिटेलिंग मैं बताऊंगा कि क्या लेटर होगा तो उसका क्या रेटिंग होगा, क्या रेटिंग होगा और कौन सा material होगा। और लास्ट जो लेटर होता है ना, ये बताता है कि किस टाइप का insulation है। insulation अगर है तो हॉट insulation है कि कोल्ड insulation. जैसे I H लिखा है इसका मतलब हॉट insulation है, आई सी लिखा रहता है तो कोल्ड insulation है, I T लिखा, लिखा है मतलब उस पाइपलाइन के ऊपर एक स्टीम का ट्रेसिंग लाइन भी है, ठीक है, फिर उसके बाद insulation. तो ये सब डिटेलिंग हो जाता है। तो अगर आप ये चीज़ समझ गए तो अब अगर हम सारे जो लेटर है उसको एक एक करके बताते जाए तो फिर बहुत ईजिली हो जाएगा लाइन को पहचानना। तो जैसे ये तो पहला तो बहुत ईजी है कि ये कितना साइज है, उसके बाद ये पी। अब ये हम देख लेते हैं कि अलग-अलग लेटर का क्या मतलब होता है। जैसे आ, अच्छा, इसके अलावा भी अगर स्ट्रेट लाइन्स, स्ट्रेट लाइन देखिए, अगर स्ट्रेट लाइन ऐसे लिखा है, बनाया है तो इसका मतलब प्रोसेस और यूटिलिटी लाइन है। और अगर बीच में बी लिख दिया तो मतलब वो अंडरग्राउंड लाइन है, बरीड लाइन है। लाइन के ऊपर अगर ट्रेसिंग रहता है तो उसके, उसके मेन लाइन के अलावा एक ऐसे डॉट डॉट माने करके दिया रहता है, जैसे ये दिया हुआ है, तो ये इसका मतलब लाइन है, उसके ऊपर ट्रेसिंग लाइन भी एक बना हुआ है। और उसके बाद एक जो इस तरह से दिया रहता है वो वेंडर लिमिट लाइन है। तो मेनली ये जो तीन चीज़ है ये हमारे काम में आती है, ठीक है। तो अभी नेक्स्ट हम ये देखने लाइन लीजेंड को समझते हैं। तो देखिए पी मतलब प्रोसेस लाइन, और देखिए वाटर के लाइंस के कितने सारे नोमेनक्लेचर है। अगर डब्ल्यू बी लिख दिया तो बॉयलर फीड वाटर का लाइन है, ठीक है। अगर आपका डब्ल्यू एफ लिख दिया तो फायर वाटर का लाइन है। आप देख रहे हैं टेम्पर वाटर, जो ऐसा वाटर होता है जिसका टेम्परेचर हम लोग कंट्रोल करते हैं, वो डब्ल्यू टी लिख दिया जाता है, ठीक है। प्रोसेस वाटर, जैसे कि हम लोग वाटर का use as a wash water भी यूज करते हैं कोरोजन से बचने के लिए कॉलम ओवरहेड सेक्शन में, तो उस वाटर को प्रोसेस वाटर बोलते हैं, तो उसको डब्ल्यू पी लिखा जाता है। देखिए यहाँ पे डब्ल्यू पी दे दिया, ठीक है। आप देखिए इसमें ड्रिंकिंग वाटर के लिए पूरा प्लांट का सब चीज़ डिटेल आपको दिख जाएगा कि, कि किस चीज़ का लाइन है, ये पूरा क्लियर हो जाएगा। उसी तरह स्टीम एंड कंडेंसेट लाइन में आइए, आप देखिए एच एस एच लिखा है मतलब हाई प्रेशर स्टीम है, एस एम लिखा है मतलब मीडियम प्रेशर स्टीम, एस एल मतलब लो प्रेशर स्टीम। उसके तरह कंडेंसेट का आप देखिए, अगर सी एच लिखा है तो हाई प्रेशर कंडेंसेट है, सी एम लिखा है मतलब मीडियम प्रेशर, सी एम लिखा है तो सी एच सी एम लिखा है तो सॉरी सी एम लिखा है तो ये मीडियम प्रेशर स्टीम है, सी डब्ल्यू एच लिखा है मतलब मीडियम हाई प्रेशर स्टीम, ठीक है। ये सारा डिटेल आप समझ लीजिए, ठीक है। तो ये तो अगर याद ही रखना पड़ेगा, नहीं याद रखना पड़ेगा तो हर एक P N I D में लीजेंड भी दिया रहता है, ठीक है। उसी तरह नेक्स्ट बढ़ते हैं। अब देखिए अलग अलग एयरलाइंस के लिए भी दिया हुआ है, सॉरी अब ये देखिए अलग-अलग एयरलाइंस का, अब एयरलाइंस भी अलग-अलग होता है, जैसे इंस्ट्रूमेंट एयर होता है, इंस्ट्रूमेंट एयर को ए आई से रिप्रेजेंट किया जाता है, प्लांट एयर रहता है उसको ए पी से, प्रोसेस एयर उसको पी ए। जैसे कहीं पे एयर का रिक्वायरमेंट है, जैसे कोई रिएक्शन ऑक्सीडेशन हो रहा है उसके लिए एयर का रिक्वायरमेंट है, तो अगर ऐसा है तो फिर उसको पी ए, वहाँ पे पी ए लिखा रहेगा क्योंकि ये प्रोसेस का रिक्वायरमेंट है। उसी तरह फ्लेयर लाइन जो फ्लेयर में जाता है उसको देखिए, उसको एफ एल से लिखा है, ब्लो डाउन लाइन बी डी। अब ब्लो डाउन भी दो तरह का होता है, क्लोज ब्लो डाउन होता है जो हाइड्रोकार्बन के लिए होता है, उसको सी बी डी से रिप्रेजेंट किया जाता है। एमीन यूनिट में एक अलग ब्लो डाउन का सर्किट होता है, उसको एमीन ब्लो डाउन सर्किट बोलते हैं। यूटिलिटी में भी आप देखिए, अगर फ्यूल ऑयल है तो उसको एफ ओ से, और उसके बाद आप देखिए इनर्ट गैस मतलब नाइट्रोजन की लाइन को इनर्ट गैस से रिप्रेजेंट किया जाता है, फ्यूल गैस को एफ जी से, ठीक है। तो इस तरह से आप देखिए ये सबका सिंबल बना हुआ है। तो अब अगर मैं बोलूँ कि लाइन के आगे थ्री इंच और यहाँ पे आई जी लिखा है, मतलब ये इंस्ट्रूमेंट की नाइट्रोजन की लाइन है। यहाँ पे अगर लिख दिया गया पी की जगह आई जी, मतलब ये नाइट्रोजन की लाइन है, तो आप समझ जाओगे, ठीक है। तो यहाँ पे पहला जो लेटर है पी, इससे आप क्लियरली समझ सकते हो कि क्या मतलब है। नेक्स्ट अब हम लोग बात करेंगे, और यहाँ पे फर्दर कुछ और भी लाइनें हैं, आप देख सकते हैं, आप देख स्क्रीनशॉट ले लेना और आपको समझ में आ जाएगा। अब हम लोग बात करते हैं ये जो ट्रेसिंग टाइप के बारे में। तो ट्रेसिंग जो लास्ट के जो डिजिट था उसका लास्ट का जो नंबर था, जैसे आई एच लिखा था तो उसका मतलब हॉट insulation है, आई सी मतलब कोल्ड insulation है। ये हॉट insulation वहाँ पे यूज़ होता है, जैसे हाई टेम्परेचर वाली लाइनें जो होती हैं वहाँ पे हॉट insulation यूज होता है, क्योंकि वहाँ पे दो पर्पस होता है, किसी मैन की सेफ्टी के लिए, पर्सनल की सेफ्टी के लिए, और दूसरा ये भी होता है कि आपका हीट लॉस ना हो। कोल्ड insulation, कोल्ड बर्न भी होता है, जैसे नाइट्रोजन नाइट्रोजन प्लांट में जहाँ टेम्परेचर बहुत कम होता है, या प्रोपेन की लाइन हो, एल पी, एल पी जी या लोअर टेम्परेचर वाली हाइड्रोजन हाइड्रोजन की लाइन हो, जहाँ पे हाई टेम्परेचर पे फ्लैश होने के चांसेस है, तो वहाँ पे भी कोल्ड insulation किया जाता है। स्टीम ट्रेसिंग या ज़रूरत होता है, जैसे वी आर की लाइन है, जैसे वैक्यूम रेसिड्यू की लाइन है। अब वहाँ पे क्या होगा कि अगर जब तक रनिंग है प्लांट तब तक तो ठीक है, जैसे प्लांट बंद हो गया तो वी आर जो है वो जम सकता है, कंजील हो सकता है, तो उसको गर्म करके रखना पड़ता है ताकि वो जमे ना, तो इसके लिए उसके ऊपर स्टीम ट्रेसिंग दिया जाता है। अब स्टीम ट्रेसिंग भी हो सकता है, इलेक्ट्रिकली ट्रेसिंग भी हो सकता है, तो आई लिखा रहेगा। स्टीम का जैकेट बना कर दिया जाएगा तो स्टीम जैकेट दिया रहता है। तो ये सभी डिटेलिंग आपको P N I D देख के ही पता चल जाएगा कि वहाँ पे किस तरह से है, ठीक है।
अब जो हम लोग बात करेंगे, ये जो आप इसमें हमने अभी तक बात कर लिया, ये पी के बारे में बात कर लिया, डिफरेंट सिंबल्स इसके बात कर लिया, ये तो यूनिट नंबर ही था, इसके तो ज़्यादा डिटेल में बात करनी है। ये जो लाइन नंबर है ये बेसिकली यहाँ से आप देख के बता सकते हैं कि किस, अ, P&ID का पेज नंबर पे से ये लाइन स्टार्ट हो रहा है। और insulation के बारे में बात कर लिया। अब ये जो है, अ, Pipe material स्पेसिफिकेशन, इसके बारे में बात करते हैं कि किस सिंबल का क्या मतलब हुआ, ठीक है। अब ये जो सिंबल्स है, अभी देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, इसका जो फर्स्ट लेटर जो होता है, अगर जैसे ए वन ए लिखा है तो फर्स्ट लेटर जो है वो प्रेशर रेटिंग के बारे में बताएगा। तो अगर फर्स्ट लेटर ए है मतलब 150 रेटिंग है, अगर फर्स्ट लेटर बी है तो 300 रेटिंग है। अब जितना ज़्यादा हाई प्रेशर और टेम्परेचर की लाइन होती है उसकी रेटिंग्स उतना ही ज़्यादा है। जैसे अगर थर्टी के जी फोर्टी के जी प्रेशर है तो वो 600 क्लास की रेटिंग होती है। उस हिसाब से स्ट्रेंथ ऑफ material बदलते जाता है। मिडिल नंबर जो है, जैसे बी वन ए लिखा है, अब मिडिल नंबर का क्या मतलब है, मिडिल नंबर जो है जैसे 1 2 3 जो अगर indicates the specific cations within the same rating and material as illustrated in table, तो ये थोड़ा इंस्पेक्शन वाले लोगों के लिए काम में आता है। और जो लास्ट लेटर है वो material बताता है। जैसे बी वन ए लिखा है, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि ये 300 क्लास की लाइन है और ए का मतलब हुआ ये सी एस कार्बन स्टील है, ठीक है। तो इस तरह से लास्ट लेटर का, अब ये लास्ट लेटर ए है तो कार्बन स्टील, अगर बी है तो कोमो हो जाएगा, सी है तो उसमें 1% क्रोमियम और 0.5% मोली हो जाएगा। आप देख रहे हैं अगर एफ लिखा है तो इसका मतलब पी फाइव material है, जी लिखा है मतलब पी नाइन material है। अब ये material के बारे में मैंने डिटेल में एक वीडियो में बता रखा है, उस वीडियो का डिस्क्रिप्शन भी देख दे दूंगा, जिससे आपको आइडिया लग जाएगा कि material कई तरह के होते हैं जो Refinery में यूज होते हैं। जैसे अगर आप देखो, अगर स्टेनलेस स्टील है, अगर स्टेनलेस स्टील है तो उसमें भी कई तरह के होते हैं, जैसे थ्री हंड्रेड सिक्सटीन एल लोग, और उसके बाद स्टेबलाइज्ड स्टेनलेस स्टील, तो एम लिखा है मतलब स्टेबलाइज्ड स्टेनलेस स्टील है। अगर के लिखा है तो स्टेनलेस का स्टील का डिफरेंट टाइप है। उसके अलावा निकल का Pipe है या टाइटेनियम का तो उसको जे से रिप्रेजेंट किया जाता है, हेस्टालॉय है या इनकोनेल है तो क्यू से रिप्रेजेंट किया जाता है। तो ये चीज़ें जो है, ये चीज़ें आप देख के P&ID देख के आप समझ सकते हो। अगर ये सारे याद नहीं रखने पड़ते हैं, ये इजीली अवेलेबल होते हैं सारे नोटिफिकेशन, तो सारे नोटेशन, तो उसको देख के आप समझ सकते हैं। अब एक सिंपल सा एग्जांपल लेते हैं <clears throat> जहाँ पे तो अभी जो ये एग्जाम्पल लिए हैं, एग्जाम्पल लेकर के हम लोग ये समझते हैं। ये जो देखिए ये एक एल सी ओ स्ट्रिपर का कॉलम है, L C O stripper column है जिसमें सिक्स ट्रेज हैं। ये देखिए छः ट्रे हैं, एक से लेकर छः ट्रे हैं और इसमें जो है एल सी ओ इंटर कर रहा है और ये नीचे से स्टीम दे करके हम लोग स्ट्रिपिंग कर रहे हैं, ठीक है। और जो स्ट्रिप्ड गैस है वो ऊपर से चली जा रही है फिर वापस कॉलम में। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इस इसको हम देख के हमको लाइन समझना है कि किस टाइप की लाइन है। आ, तो ये देखिए ये जो लाइन है ये फोर्थ ग्यारह से चौंतीस लिखा है, इस लाइन का नंबर चौंतीस से बारह है। इसका मतलब ये पेज नंबर चौंतीस से आ रहा है। कहाँ से आ रहा है आप यहाँ से इजीली सर्च कर सकते हैं। पेज नंबर चौंतीस में जाइए तो आपको पता चलेगा यहाँ से ये लाइन आ रही है। ये लाइन जो है ये सिक्सटीन इंच की है और सिक्सटीन इंच की लाइन है, प्रोसेस फ्लूइड है। और चौंतीस से बारह में थोड़ा गलत बोल दिया था पहले कि लास्ट का टू डिजिट पेज नंबर बताता है, नहीं first two digit page number बता रहा है क्योंकि ये चौंतीस नंबर पेज से आ रहा है। और जैसे ये वाला पेज जो है वो पैंतीस नंबर पेज है, तो चौंतीस नंबर पेज से आ रहा है। और उस चौंतीस नंबर पेज में बहुत सारे पाइपलाइंस निकले होंगे, जैसे बारह नंबर का पाइपलाइन जो ये निकला इसका बारह नंबर दे दिया गया है, तो ये चौंतीस से बारह है। और ये जो है यहाँ पे आप देखिए ये जो है ये सी एस का Pipe है और डेढ़ सौ इसकी रेटिंग है। हॉट insulation है क्योंकि ये हाई टेम्परेचर की लाइन होगी। और यहाँ से जो एक नया पाइपलाइन जनरेट हो गया है जो कि एल सी ओ स्ट्रिपर में जा रहा है, उसका लाइन नंबर थ्री फाइव दे दिया गया है क्योंकि पैंतीस नंबर पेज में है। अगर आप ऐसे ही देखिए तो ये जो लाइन है यहाँ पे आप देखिए ये जो लाइन है ये फ्यूल गैस की लाइन है, तीन इंची की लाइन है। और ये जो है सी एस की लाइन है क्योंकि ए फाइव ए लिखा है तो इसका मतलब ये डेढ़ सौ रेटिंग है और ये सी एस की राइट लाइन है। इसमें स्टीम का ट्रेसिंग है, डॉट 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 से बनाया भी गया और आईटी लिखा हुआ है। और यहाँ पे अगर आप बहुत ध्यान दो तो अगर बहुत ध्यान दीजिए यहाँ पे तो ये देखिए यह यहाँ पे क्या लिखा है, आईटी से आईएच, मतलब यहाँ तक, यहाँ तक ये स्टीम ट्रेसेस था, इसके आगे स्टीम ट्रेसिंग नहीं है, उसके बाद सिर्फ हॉट insulation है, इसलिए आईटी से आईएच लिखा है। और फिर अगर आप यहाँ पे देखिए तो ये देखिए ए फाइव ए से ए वन ए, मतलब पाइपिंग का जो material चेंज हुआ है, इसलिए यहाँ तक ए फाइव ए था, अब यहाँ से ए वन ए स्टार्ट हो गया। उसी तरह अगर आप नीचे जाइए तो नीचे अगर आप जाइए तो देख रहे हैं ये जो लाइन है ये एम पी स्टीम की लाइन है, कहाँ से आ रही है अगर देखना है तो 73 नंबर पेज में जाना पड़ेगा। ये देखिए 73 नंबर पेज में आ, से आ रही है और इस आ, इस लाइन का जो नंबर है वो ये थ्री फाइव ज़ीरो वन है, थ्री फाइव ज़ीरो वन, क्योंकि इसी यहीं पे ये स्टार्ट हुई है ये वाली लाइन, तो इसी पेज में, तो ये इसलिए यहाँ पे थ्री फाइव ज़ीरो वन है। और ये एम पी स्टीम की लाइन है, ये इसका रेटिंग अगर आप देखिए तो थ्री हंड्रेड रेटिंग है और ये फिर से सी एस की लाइन है, हॉट insulation है। तो इस तरह से आप देख करके आप लाइन बता सकते हैं। अब यहाँ पे जो दिया हुआ है ना, इससे आप ये पता कर सकते हैं कि किस नंबर पेज से आ रहा है। ये लास्ट का टू डिजिट इस तरह से जो लिखा हुआ है फोर थर्टी थ्री अठारह ग्यारह सतहत्तर, तो इससे पता चल जाएगा कि ये तिहत्तर नंबर पेज से आ रहा है। उसी तरह अगर ऊपर जाते तो यहाँ पे देखिए, यहाँ से आप देख करके बोल सकते थे कि थर्टी फोर नंबर पेज से आ रहा है। तो इसी को देख के मैं कंफ्यूज होकर वहाँ पे गलत बोल दिया था स्टार्टिंग में। एनीवे, तो मुझे लगता है कि पाइपलाइंस को समझना आज के डिस्कशन से समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इंस्ट्रूमेंटेशन और डिफरेंट valves के बारे में बात करेंगे। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आए। अगर इसका नेक्स्ट पार्ट चाहिए होगा तो आप लोग कमेंट में ज़रूर लिखना। धन्यवाद।